प्राचीन भारत के इतिहास में आप सबका स्वागत है। आज हम Mahajanpad kal के बारे में अध्ययन करेंगे। पीछे के टॉपिक्स में हमने ऋग्वेद काल में जनों के बारे में जानकारी प्राप्त की कि जन ऋग्वेद कालीन आर्यों की सबसे बड़ी इकाई थी। और हमने ये भी जाना कि ऋग्वेद काल में पंचजन अर्थात अनु, यदु, द्रुह्यु, पुरु और तुर्वस बहुत महत्वपूर्ण थे और इन जनों के बीच में एक बहुत ही उल्लेखनीय और महत्वपूर्ण युद्ध भी हुआ था, जिसे हम दाशराज्ञ युद्ध के बारे में जानते हैं। आगे जाकर उत्तर वेद काल में जन क्षेत्र आधारित होने लगे, अर्थात अब जन जनपद के रूप में परिवर्तित हो गए। चूँकि ये माना जाता है कि ऋग्वेद कालीन जो आर्य थे वो सामान्यतः एक स्थान से दूसरे स्थान पर विचरण करते रहते थे, इसलिए उनका कोई एक निश्चित भौगोलिक क्षेत्र नहीं था, उनका आवास निश्चित नहीं था, ये माना जाता है। परंतु उत्तरवेद काल में हमें इन जनों का एक जनपद के रूप में अर्थात एक क्षेत्र आधारित निवास के बारे में हमें जानकारी प्राप्त होती है। ऐतरेय ब्राह्मण में हमें राज्यों के विभिन्न प्रकारों का वर्णन मिलता है और इसी प्रकार आगे जाकर ये जो जनपद थे वो जनपद महाजनपदों के रूप में परिवर्तित हुए, अर्थात छोटे जन बड़े जनपदों के रूप में आगे जाकर परिवर्तित हुए। आज हम उन्हीं महाजनपदों का अध्ययन करेंगे। जनपद विशाल होते गए। विशाल जनपदों को यानी बड़े जनपदों को महाजनपद कहा गया। बुद्ध के जन्म के पूर्व लगभग छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व में भारत इन महाजनपदों में ही बटा था, अर्थात संपूर्ण भारत देश महाजनपदों के अंतर्गत विभाजित था। बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर निकाय में सोलह महाजनपदों के बारे में पता चलता है।
ये बहुत महत्वपूर्ण तथ्य यहाँ पर है। कई बार प्रतियोगी परीक्षाओं में प्रश्न पूछा जाता है कि किस बौद्ध ग्रंथ में सोलह महाजनपदों का उल्लेख है। तो बौद्ध जो ग्रंथ है अंगुत्तर निकाय, उसमें सोलह महाजनपदों का उल्लेख है। परंतु ये यहाँ एक और जहाँ ध्यान देने वाली बात है, जैन धर्म से संबंधित भी एक ग्रंथ है जिसका नाम है भगवती सूत्र। उसमें भी सोलह महाजनपदों का उल्लेख है, परंतु दोनों पुस्तकों में जो महाजनपद हैं उनमें कुछ जनपदों के नामों में विभिन्नता है। और जब दोनों नामों के दो, दोनों किताबों के नामों के ऊपर थोड़ा विश्लेषण किया गया तो अधिकतर विद्वानों ने ये पाया कि बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर निकाय में जो सूची दी गई है वह सूची अधिक प्रमाणित है। इसलिए हम आज इस चैप्टर में अंगुत्तर निकाय में उल्लेखित सोलह महाजनपदों के बारे में जानेंगे। यहाँ आप पहली स्लाइड आप देख पा रहे हैं। इस स्लाइड में आपको सोलह जन महाजनपदों और उनकी राजधानी के बारे में जानकारी दी गई है। और दूसरी स्लाइड में भारत के मानचित्र में वो महाजनपद कहाँ कहाँ पर अवस्थित थे उनकी थोड़ी जानकारी देने का प्रयास किया गया है। तो आइए जानकारी लेते हैं कि ये सोलह जन महाजनपद कौन कौन से थे और यहाँ वो कौन कौन सी जगह पर अवस्थित थे। पहला अंग, आप इस क्षेत्र में देख पा रहे होंगे ये अंग का क्षेत्र था और इसकी राजधानी का नाम था चंपा। दूसरा मगध, ये जो आप नीले निशान में आप देख पा रहे हैं ये मगध था और इसकी राजधानी का नाम था गिरिव्रज। तीसरा महाजनपद था काशी। काशी जिसे हम आजकल वाराणसी कहते हैं, ये वाला क्षेत्र था और इसकी राजधानी वाराणसी थी। चौथा महाजनपद था कौशल। कौशल यहाँ पर अवस्थित था और इसकी राजधानी का नाम था श्रावस्ती। पांचवा महाजनपद था वत्स, ये आप वत्स देख पा रहे हैं, और इसकी राजधानी का नाम था कौशाम्बी। छठा महाजनपद था कुरु, ये कुरु आप यहाँ पे देख देख पा रहे हैं और इसकी राजधानी का नाम था इंद्रप्रस्थ। सातवां महाजनपद था पांचाल। कुरु के थोड़ा सा आप इस साइड में देखेंगे तो पांचाल था और इसकी दो राजधानियाँ थी, अहिछत्र और काम्पिल्य। आठवां महाजनपद था अवंती। ये अवंती का आप, आप एरिया देख पा रहे हैं, यहाँ पर अवंती अवस्थित था और इसकी राजधानी का नाम था उज्जैनी, जिसे हम आजकल उज्जैन कहते हैं। इसकी भी दो राजधानियाँ थी, उज्जैनी और महिष्मती। नौवां महाजनपद था मत्स्य। ये वाला मत्स्य क्षेत्र आप देख पा रहे हैं और इसकी राजधानी का नाम था विराट। दसवां महाजनपद था मल्ल। आप यहाँ पर जो है मल्ल प्रदेश ये देख देख पा रहे होंगे, यहाँ पर ये मल्ल था और इसकी राजधानी का नाम था कुशावती। अगला था चेदी। चेदी की राजधानी का नाम था शक्तिमती। ये आप चेदी का प्रदेश देख पा रहे हैं। और बारहवां महाजनपद था वज्जी। ये वज्जी यहाँ पर अवस्थित था। इसकी राजधानी थी वैशाली, विदेह और मिथिला। तेरहवां राज महाजनपद था सूरसेन। आप सूरसेन को ये यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे और इसकी राजधानी थी मथुरा। चौदहवां महाजनपद था अश्मक। ये यहाँ पर अश्मक दक्षिण भारत का एकमात्र महाजनपद जिसकी राजधानी का नाम पोतना या पोतना थी। पंद्रहवां महाजनपद था गांधार। ये यहाँ पर गांधार और इसकी राजधानी का नाम था तक्षशिला। और छठा सोलह और अंतिम महाजनपद था कंबोज। ये यहाँ पर कंबोज था और इसकी राजधानी का नाम था हाटक। तो ये बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर निकाय की सूची है। तो हमने ये भारत के मानचित्र में जानने की कोशिश की कि ये सोलह जन महाजनपद कौन कौन से थे और ये कहाँ कहाँ पर अवस्थित थे। इन महाजनपदों में दो प्रकार की शासन प्रणाली थी। एक में गणतंत्रात्मक राज्य या शासन प्रणाली थी और दूसरे में राजतंत्रात्मक शासन व्यवस्था थी। अंग, मगध, काशी, कौशल, चेदी, वत्स, कुरु, पांचाल, मत्स्य, सूरसेन, अश्मक, अवंती, गांधार तथा कंबोज ये महाजनपद वो थे जहाँ पर राजतंत्रात्मक शासन व्यवस्था थी, जबकि वज्जी और मल्ल में गणतंत्रात्मक शासन व्यवस्था थी।
कुछ और महत्वपूर्ण जानकारियाँ हम Mahajanpad kal की ले लेते हैं। इस समय छह महानगरियाँ प्रसिद्ध थी। श्रावस्ती, कौशल, श्रावस्ती, कौशाम्बी, वाराणसी, साकेत, चंपा और राजगृह। Mahajanpad kal में मगध के एक प्रसिद्ध वास्तुकार का भी नाम का उल्लेख आता है, जिसका नाम था महागोविंद। हस्तिनापुर एक समय में यमुना में बह गया और उसके बाद में वहाँ के शासक निचक्षु ने कौशाम्बी को अपनी राजधानी बनाया। और जैसा हमने चर्चा की कि इन महाजनपदों में ये बहुत उल्लेखनीय बात है कि एक ही प्रकार की शासन व्यवस्था प्रचलन में नहीं थी, दो प्रकार की शासन व्यवस्था प्रचलन में थी। और इन सोलह महाजनपदों के अलावा भी कुछ छोटे जनपद थे जो उस समय अवस्थित थे। तो महत्वपूर्ण महाजनपद जिनका, जिनमें राजतंत्रात्मक शासन व्यवस्था प्रचलित थी, उनका उल्लेख मैंने यहाँ पे किया था। दोबारा मैं आपकी सुविधा के लिए कर देता हूँ। अंग, मगध, काशी, कौशल, चेदी, वत्स, कुरु, पांचाल, मत्स्य, सूरसेन, अस्मक, अवंती, गंधार तथा कंबोज वो महत्वपूर्ण महाजनपद थे जहाँ पर राजतंत्रात्मक शासन व्यवस्था प्रचलन में थी। सोलह महाजनपदों में दो महाजनपद ऐसे थे जिनमें गणतंत्रात्मक शासन व्यवस्था थी, जिसमें वज्जी और मल्ल थे। यहाँ पर आपको एक बात और समझ लेना चाहिए कि गणतंत्र की जब हम बात करते हैं तो उस समय आज के काल के से गणतंत्र की व्यवस्था नहीं थी। शब्द तो हमें वैसा ही लगता है, प्रजातंत्र जैसा ही, परंतु उस समय का गणतंत्र एक प्रकार का कुलीन तंत्र था, जिसमें शासन की शक्ति जनता के हाथ में न होकर कुल विशेष के प्रमुख व्यक्तियों के हाथ में होती थी। और उस समय के कुछ महत्वपूर्ण जो गणतंत्र थे उनका कुछ का उल्लेख मैं यहाँ पर करता हूँ। इसमें कपिलवस्तु के शाक्य, अलकप के बुली, रामग्राम के कोलिये, पावा के मल्ल, सुसुमार पर्वत के भग, केशपुत के कलाम, कुशीनारा के मल्ल और पिपलीवन के मौर्य। ये वो महत्वपूर्ण जनपद थे जहाँ पर गणतंत्रात्मक शासन व्यवस्था प्रचलन में थी। वज्जी आठ गणों का एक संघ था, जिसमें लिच्छवी गण, जिसकी राजधानी वैशाली थी, विदेह और जात्रक प्रमुख थे। चार शक्तिशाली महाजनपद उस समय, जो इन सोलह महाजनपदों में भी चार बहुत महत्वपूर्ण और बहुत शक्तिशाली थे, मगध, कौशल, वत्स और अवंती। और आगे जाकर इन चार महाजनपदों में भी फिर से और ज़्यादा शक्तिशाली और विशाल बनने के लिए संघर्ष हुआ और उसमें से मगध सर्वप्रमुख बनकर उभरा और आगे जाकर मगध में ही भारत का प्रथम साम्राज्य का निर्माण हुआ, जिसे हम मगध साम्राज्य कहते हैं। इस समय काशी सूती वस्त्रों और घोड़ों के लिए विख्यात था। भिक्षुओं के जो गेरुए वस्त्र थे यहीं बनते थे और इसी कारण इसे काशे कहा जाता था, जो बाद में काशी के रूप में परिवर्तित हुआ। मगध की राजधानी राजगृह वह भारत में किलेबंद नगर के प्राचीनतम उदाहरण है और इससे हमें ये पता चलता है कि उस समय में सुरक्षा की दृष्टि के लिए नगर को एक किले या दुर्ग के रूप में परिवर्तित करना प्रारंभ हो गया था। तो इस प्रकार आज के इस चैप्टर में हमने उत्तर वैदिक काल के बाद में छठी शताब्दी ईस्वी में छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व में महाजनपदों के बारे में अध्ययन किया और ये जाना कि सोलह महाजनपद कौन कौन से थे और वो भारत में कहाँ कहाँ पर अवस्थित थे। सोलह महाजनपदों का अध्ययन करना इसलिए भी ज़रूरी है कि आगे जाकर इन्हीं सोलह महाजनपदों में से चार सर्वशक्तिशाली महाजनपदों में से मगध और ज़्यादा शक्तिशाली बना और उसने अपने नेतृत्व में एक साम्राज्य का निर्माण किया जो मगध साम्राज्य के रूप में विख्यात हुआ। और हमें Mahajanpad kal में एक और महत्वपूर्ण जानकारी भी मिलती है, वो ये कि शासन की दो प्रणालियाँ उसमें प्रचलन में थी। एक राजतंत्रात्मक जो आगे जाकर प्रफुल्लित ज़्यादा बढ़ी, ज़्यादा महत्वपूर्ण सिद्ध हुई, और दूसरी गणतंत्रात्मक शासन व्यवस्था भी प्रचलन में थी। ये भी उस समय के एक महत्वपूर्ण बात है। तो आशा है आपको सोलह महाजनपदों के बारे में जानकारी प्राप्त हुई होगी। धन्यवाद।